है गाइस, स्वागत है आप सबका सरकारी परीक्षा के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है अमित पटेल और आज हम लोग यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी जो Junior Assistant का पेपर है, कयास लगाए जा रहे हैं कि फरवरी में होगा, ठीक है। अगले महीने इसका पेपर होना है, फरवरी 2023 में ये कयास लगाए जा रहे हैं इसका पेपर होना है जल्द ही। अगर ये पेपर हुआ तो आपको आयोग के द्वारा बता दिया जाएगा कि कब होना है पेपर। तो हम लोग यहाँ पर बेसिकली आज डिस्कस करेंगे इसके Pattern के बारे में, Syllabus के बारे में, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक आ सकते हैं इस एग्जाम के एग्जाम में, उसके बारे में, इसका Cutoff भी देखेंगे कि लास्ट ईयर क्या रहा था इसका Cutoff. तो आइए पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो ये जो आपका रिटन एग्जाम होगा ये ऑफलाइन मोड में होगा। कैसे होगा? ऑफलाइन मोड में, ठीक है। ये ऑफलाइन पेपर होना है। आप यहाँ पर देखोगे कि हिंदी इंसाइट और writing ability, general knowledge, general intelligence and reasoning test, केवल यही तीन सेक्शन में पेपर होने हैं आपके। नंबर ऑफ क्वेश्चन हिंदी में कितने होंगे? 60, और हर एक क्वेश्चन के हाफ मार्क्स दिए जाएंगे। कितने? 0.5 मार्क्स होंगे। और यहां पर आपको टोटल जो समय है वो डेढ़ घंटे का, मतलब 90 मिनट का समय मिलेगा। टोटल 130 सवाल है, 65 मार्क्स का ये पेपर होगा। और अगर इसमें निगेटिव मार्किंग की बात करें तो निगेटिव मार्किंग कितना? 1/4 है, ठीक है, टोटल मार्क्स का 1/4। तो यहां पर अगर आप चार सवाल गलत कर देते हो तो एक आपका सही सवाल क्या होगा? गलत हो जाएगा। तो बेसिकली इन्हीं तीन पेपर में होना है। ये ऑफलाइन होने वाला है, याद रखेंगे, ठीक है, ऑनलाइन नहीं होगा ये। आइए Syllabus देख लेते हैं इसका जल्दी जल्दी में। तो पहले हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में क्या आएगा? रस, मुहावरे, अलंकार, समास, विलोम, संधि, पर्यायवाची, लोकोक्तियां, तद्भव तत्सम, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, कारक, काल, वर्तनी, त्रुटि से संबंधित और अनेकार्थिक शब्द, वाक्य संशोधन। तो ये है आपका हिंदी का Syllabus, ठीक है। काफी आसान है, आप एक बार पढ़ेंगे ना, मतलब अभी भी समय अगर आप हिंदी में अभी भी लगे लगोगे तो आपका ये पेपर अच्छे से निकल जाएगा। हिंदी आप जहां देखोगे ना तो हिंदी को काफी इंपॉर्टेंस दिया गया है भैया। 60 सवाल आ रहे हैं हिंदी से, मतलब 30 क्वेश्चन तो यहीं से, लगभग लगभग 50% तो आपका पार्ट यहीं से हो जा रहा है हिंदी से, ठीक है, लगभग। और उसके बाद है आपका रीजनिंग, फिर जीके। देखो जीके सबसे कम मार्क्स दे रहा है, इससे ज्यादा ये। तो हम अभी आगे भी डिस्कस करेंगे कि कैसे आप अच्छे से पढ़कर स्मार्टली आप इसको निकाल सकते हो अभी भी। देखिए जीके की बात करें तो जीके पहले भी बात हो चुकी है कि वो क्या है, एक समंदर है। तो यहाँ पर इंडियन हिस्ट्री है, जनरल साइंस है, freedom movement, Indian politics, economics, world geography और करंट अफेयर्स और इंपॉर्टेंट डेज, ठीक है। ये सब आपका क्या है, जीके का पार्ट है। जीके में केवल और केवल 30 सवाल ही आएंगे 15 नंबर के, तो ये है आपका जीके का Syllabus. अब देखो रीजनिंग, रीजनिंग का Syllabus थोड़ा सा छोटा है, पर रीजनिंग जनरली क्या होता है, आसान होता है। मतलब कि रीजनिंग में आप प्रैक्टिस करोगे ना, मॉक के साथ भी प्रैक्टिस करोगे, पेपर इजीली निकल जाएगा आपका। तो देखिए पहले क्या है, question on similarities and differences, space, space visualisation, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual memory, discriminating observation, relationship concept, figure classification, arithmetical number series और नॉन वर्बल सीरीज। और, और यहां पर देखोगे जनरल इंटेलिजेंस भी आपका टेस्ट हो रहा है, तो यहां पर question to test a candidate ability to handle abstract idea and symbols and their relationship, arithmetical computation and other analytical function. ये पूरा Syllabus आपका क्या है, रीजनिंग का है। देखो रीजनिंग आप केवल प्रैक्टिस से कर सकते हो, और कहां पर प्रैक्टिस, आप मॉक के थ्रू, जो मॉक के थ्रू प्रैक्टिस होती है उससे आप रीजनिंग को काफी आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, सरकारी परीक्षा पे इसका sarkari pariksha डॉट कॉम पे आप जाओगे तो आपको यहाँ पर क्या ढेर सारे टेस्ट दिए हुए हैं। तो इसका मॉक हमने डाल रखा है UPSSSC Junior Assistant का, अनलिमिटेड मॉक है। आप जाओगे मॉक को अटेम्प्ट करोगे, जरूरी नहीं कि आप सिर्फ वेबसाइट ही खोलो, प्ले स्टोर में उसका ऐप भी डाला है, आप ऐप के थ्रू भी जाकर लगा सकते हो यहाँ पर मॉक। ठीक है, तो आइए अब हम इसकी Cutoff की बात कर ले थोड़ा। पिछले साल जो Cutoff थी, मतलब लास्ट टाइम जब ये हुआ था, देखिए हम जनरल जनरल की बात करेंगे तो ये रिटन टेस्ट का Cutoff है, ये फाइनल Cutoff था 2016 का। तो 2016 हुए बहुत टाइम हो गया, तो फिर भी इसका Cutoff ध्यान में रखेंगे कि 79 गया था जनरल का, यूआर का 77 था, 71, 64, ठीक है, ये ऐसा Cutoff था। हम यहाँ पर अभी जो रिटन टेस्ट होना है उसकी Cutoff की अगर बात करें तो आप देखोगे कि टोटल पैंसठ नंबर का है। ठीक है, क्या है, पैंसठ नंबर का पेपर है, और इसमें क्या हो रहा है, बयालीस नंबर सिर्फ जनरल में Cutoff जा रही है। ठीक है, मतलब ये मोर देन सिक्सटी परसेंट है। तो आप देखो जनरल का Cutoff क्या था, बयालीस, यहाँ ओबीसी का Cutoff भी बराबर है, एससी और एसटी का Cutoff भी थोड़ा सा स्लाइटली ही कम है उससे। और इधर वाले पार्ट को डिस्कस नहीं करते। फीमेल, फीमेल का Cutoff कितना, 43। देख रहे हो फीमेल की जनसंख्या कितनी ज्यादा, कितना ज्यादा है और कितना, कितनी ज्यादा <clears throat> महिला जो है वो यहाँ पर भर रही है इस फॉर्म को 43.45 इनका Cut off गया है, जबकि जनरल Cut off जो है वो 42.23। मतलब अगर आप महिला हैं और आपने रिजर्वेशन मांगा है कि हाँ भैया हम महिला हैं, तो महिलाओं का जो Cut off है वो काफी हाई जा रहा है 43। तो अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो जो कि तैयारी में लगे हो तो थोड़ा सा आपको ज्यादा मेहनत करना पड़ सकता है, क्योंकि आप पिछले बार का ही Cut off देख रहे हो, रिटन टेस्ट का ज्यादा गया, मतलब यहाँ इससे ये क्लियर हो गया कि हाँ फीमेल कैंडिडेट ज्यादा भर रही हैं इस फॉर्म को, और उनका जो मतलब नंबर लाने का तरीका है वो भी काफी हाई है, क्योंकि देखो ज्यादा तभी जाएगा जब सारी लड़कियां क्या मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा स्कोर करने लग जाएंगी। तो ये था पिछले साल का लेखा जोखा। तो करना कुछ नहीं है आपको, मैं बैक जाता हूं। देखो जीके, करंट अफेयर्स और ये ये चीज तो आप रेगुलर बेसिस पे भी अगर करोगे तो हो जाएगा, जरूरी नहीं कि आप पूरा पढ़ना चालू करो। आप क्या करो, हिंदी पे फोकस करो। टारगेट ये रखना है कि हिंदी अगर 30 मार्क्स का है तो 28 नंबर कहीं ना छूटे, ठीक है, 28 नंबर क्या कहीं ना छूटे। देखो लास्ट टाइम अगर वो 42 गया था ना, मतलब अगर पैंसठ में आप 50 के अराउंड तो आपको इस बार लाना होगा टोटल स्कोर पैंसठ में क्या 50 के आसपास, तब आपका कहीं चांस बन रहा है, क्योंकि यहाँ जनरल और ओबीसी दोनों बराबर है। तो ऐसा नहीं कि आप बोलेंगे कि मैं कैटेगरी में हूं तो मेरा आसान होगा थोड़ा सा पेपर और निकल जाएगा, जरूरी नहीं है भैया। आपने देखा कि लड़कियों का Cut off ज्यादा चला गया था जनरल से, इसका मतलब क्या हो सकता है कि ओबीसी का Cut off भी ज्यादा चला जाए, बहुत सारे एग्जामों में देखा गया है। तो आप सबको क्या यहां पर 50 टारगेट करना होगा। अगर यहां से आप 25 से 28 नंबर भी टारगेट कर लेते हो ना, तो आपके पास दो सेक्शन बचेंगे जहां पर आपको 25 नंबर टारगेट करने होंगे। तो देखो इसमें ये पूरा 15 नंबर का पेपर है, 15 में आपको 7 से 10 नंबर तो लाने ही होंगे जीके के लिए, ठीक है, तभी आपका कुछ यहां पर बेड़ा पार लगेगा। अगर आप उतना नहीं लेकर आओगे 50% तो आपको स्कोर करना होगा इसमें। और अगर ये मिनिमम की बात कर रहा हूं मैं, अगर आपको पेपर निकालना है, मतलब उस माइंडसेट से अब आप मॉक लगाइए और पढ़िए कि आपको अब पेपर निकालना है, ठीक है, पढ़ने का समय गया, अब आपको पेपर निकालने के लिए पढ़ना है, तो हम केवल उतना ही पढ़ेंगे जितना जरूरी होगा, ठीक है। तो हम पीवाईपी देखेंगे कि प्रीवियस ईयर पेपर में कैसे सवाल पूछे गए थे। अब ये देखो, जो ये रीजनिंग का पेपर है, तो ये रीजनिंग में 20 नंबर आने वाले हैं, ठीक है। रीजनिंग क्या है, 20 नंबर देकर जाएगा हमें, तो ये जो रीजनिंग है 20 नंबर देके जाएगा, तो मिनिमम 18 तो करना ही होगा, 15 से 18 करना ही होगा हमें एनी how, ठीक है। प्लस माइनस कर सकते हैं, किसी में मेकअप करना होगा, पर अगर आप 50 नंबर पैंसठ में बना देते हो तो आपका ये पेपर रिटन टेस्ट तो निकलने के चांसेस काफी हाई होंगे, क्योंकि लास्ट ईयर ही Cut off, पिछले बार Cut off चली गई थी 42 नंबर, लड़कियों की चली गई थी 43 नंबर, इस बार उससे ज्यादा ही जाएगा, क्योंकि Cut off कभी घटता तो देखा नहीं है आज तक। अभी जो ट्रेंड चल रहा है उसमें Cut off कभी घटा नहीं है, Cut off हमेशा बढ़ा है, क्योंकि पढ़ने वाले बच्चों की संख्या ना हमेशा बढ़ती गई है। और क्या है कि अभी एग्जाम में समय हो गया यहाँ पर हुए हुए, तो दो तीन बैच और ग्रेजुएट हो गए हैं, तो बच्चे और बढ़ गए हैं जिन्होंने फॉर्म भरा होगा, ठीक है। तो अब कंपटीशन काफी हाई है, अब पढ़ने वाले बच्चे ज्यादा हैं, तो आपको उनसे आगे निकलना ही होगा। तो <clears throat> थोड़ा सा सिस्टमेटिक ढंग से अभी भी पढ़ने लग जाओगे तो पेपर होने में समय, अभी डेट अनाउंस नहीं हुई है, हो मोस्ट प्रोबेबली लोग बत, बोल बात कर रहे हैं कि फरवरी में होना है, तो ये फरवरी में मे भी हो जाए, मार्च में भी हो जाए, हम अपनी तैयारी को पक्का मानकर चलेंगे कि हम एक प्लान बनाकर चले कि हाँ मतलब कि मुझे डेली एक मॉक लगाने हैं। मैंने आपको बताया कि सरकारी परीक्षा पे आप जाकर डेली एक मॉक लगा सकते हो, ठीक है। इसमें अनलिमिटेड मॉक है, रेलेवेंट क्वेश्चन डले हैं, तो आप डेली प्रैक्टिस के लिए एक मॉक लगाइए, जिससे आपका समय टाइम मैनेजमेंट भी होगा। 130 सवाल डेढ़ घंटे में बनाने हैं तो आपको समय भी बचाना होगा, और थोड़ा सा सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ेगी क्या छूट रहा है मेरा, हम उसको थोड़ा सा और ज़्यादा फोकस करें, तो ऐसे ही हम इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो अगर आपको कुछ और सुझाव चाहिए इसमें कि मुझे ये डाउट है, क्या ऐसा हो सकता है, या फिर इसके बारे में कुछ और चीज़ें बताइए, तो आप हमें कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ही बता सकते हैं, हम उसका तुरंत रिप्लाई करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।